दोस्तों, बोर्ड एग्जाम 2021 की बात करें तो देश भर में मैक्सिमम राज्यों में बोर्ड एग्जाम्स कंडक्ट होना है, लेकिन जिस तरह से कोरोना के बढ़ते मामले निकल करके आ रहे हैं, इस वक्त अगर हम बात करें पिछले 24 घंटे की तो एक लाख बावन हज़ार से ज़्यादा केसेस निकल करके आए हैं। महाराष्ट्र अभी भी टॉप पे बना हुआ है और उसके बाद में अन्य राज्य लगातार पीछे से चेस कर रहे हैं, जैसे कि रेस लगी हुई है। और इस वजह से कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण कई राज्यों ने अपने बोर्ड एग्जाम्स के जो डेट्स हैं उसमें बदलाव किया है। बहुत बड़ा अपडेट है। So hi guys and welcome back to your own channel. मैं हूं आपका Vishal sir, Vishal Kumar Jaiswal. Guys, board exam 2021 conduction होगा नहीं होगा, किस तरह से होगा, कैंसिल होगा, पोस्टपोन होगा या दिया जाएगा जनरल प्रमोशन, ये सब पे काफी विवाद छिड़ा हुआ है। मैक्सिमम अगर पॉलिटिकल पार्टीज अब कहें तो फेवर में आ रही हैं स्टूडेंट्स के। लीडिंग न्यूज चैनल, सारे के सारे चैनल्स अब स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं और वो मांग कर रहे हैं कि जब पिछले सेशन में सिर्फ अस्सी हज़ार के आसपास के केसेस में एग्जाम्स, जो बचे हुए एग्जाम्स को कैंसिल कर दिया गया था और नई मार्किंग स्कीम की व्यवस्था की गई थी, तो इस बार जब एक लाख बावन हज़ार के ऊपर केसेस चले गए हैं तो बच्चों के बारे में कोई कुछ क्यों नहीं ध्यान दे रहा है। और इस समय मैं आपको अगर आप बात बताऊं तो अभी तक पूरे देश में सिर्फ बिहार बोर्ड की जो एग्जाम्स हुए हैं वो हुए हैं और उनके रिजल्ट आए हैं, लेकिन कोरोना की जो मौजूदा स्थिति है उसके चलते हर दिन किसी ना किसी राज्य का बोर्ड अपने बोर्ड एग्जाम्स की डेट्स में बदलाव कर रहा है या बदलाव करने के लिए सोच रहा है। तो कहां-कहां एग्जाम्स के डेट्स में चेंजेस आए हैं, कहां-कहां बदलाव आया है और कहां-कहां बदलाव आने वाला है, ये हम आपको पूरा अपडेट दे देंगे। जल्दी से शुरू करते हैं, लेकिन पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गाइज, यहाँ पे मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में 15 अप्रैल से exams, board exams class tenth twelfth के होने वाले थे, लेकिन यहां पर 15 अप्रैल से एग्जाम्स होने वाले एग्जाम्स को कैंसिल कर दिया गया। ठीक है, जो बोर्ड एग्जाम जो होने वाला था वो शुरू होने वाला था यहां पर 3 मई से 24 मई तक आयोजित होना था, लेकिन अभी 10वीं और 12वीं को छोड़ करके बाद बाकी क्लासेस को तो प्रमोट कर दिया है छत्तीसगढ़ बोर्ड ने, सरकार ने, लेकिन अभी जो इसका नेक्स्ट डेट है ये अभी तक इसके बारे में कोई अपडेट निकल करके नहीं आया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एमपी बोर्ड यानी कि मध्य प्रदेश बोर्ड की। जिस तरह से कोरोना के इस वक्त संक्रमण वहां इंफेक्शन रेट देखा गया है उसको देखते हुए मध्य प्रदेश में भी बोर्ड एग्जाम्स की तिथियों में बड़ा बदलाव किया जा सकता है। मैं आपको बता दूं कि जो पहले का शेड्यूल है उसके मुताबिक क्लास टेंथ के एग्जाम्स थर्टीएथ अप्रैल से शुरू होने वाले थे और ट्वेल्थ के एग्जाम्स 1 मई से शुरू होने वाले थे। और मध्य प्रदेश ने वैसे एक बड़ा स्टेप उठाया था कि क्लास 9 और 11 के एग्जाम्स को ओपन बुक सिस्टम के माध्यम से घर बैठे बच्चों से एग्जाम लेने का इन्होंने तैयारियां पूरी की हैं, या कह लीजिए कि उस तरह से वो एग्जाम ले रहे हैं। लेकिन बोर्ड एग्जाम के तारीख क्या चेंजेस आएंगे इस पर विचार किया जा रहा है। उम्मीद है इस पर भी बड़ा बदलाव निकल करके आएगा। अगर हम बात करें महाराष्ट्र बोर्ड की, तो महाराष्ट्र बोर्ड में ऊपर में काफ़ी ज़्यादा विवाद में छिड़ा हुआ है। आप सबको जानकारी होगी कि वर्षा गायकवाड़ मैडम लगातार उनके जो जो व्यूज़ हैं, जो उनके ओपिनियंस हैं, वो लगातार चेंज हो रहे हैं और इस चीज़ को लेकर के गार्जियन स्टूडेंट्स में बहुत ज़्यादा गुस्सा भी है और जायज़ भी है, क्योंकि महाराष्ट्र 58,000 पर डे केसेस से लेकर के वो अभी भारत में सबसे टॉप पोजीशन पे बना हुआ है। यहाँ पे स्थिति काफ़ी गड़बड़ है। लॉकडाउन, संपूर्ण लॉकडाउन लगने से इनकार नहीं किया जा सकता। किसी भी महाराष्ट्र समय में महाराष्ट्र में संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जा सकता है। तो यहाँ पे हालांकि महाराष्ट्र बोर्ड का कहना है कि 10वीं और 12वीं कक्षा के जो हैं बोर्ड एग्जाम, उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। यहाँ पे बोर्ड एग्जाम जो हैं वो उनतीस अप्रैल से और 12वीं की जो बोर्ड एग्जाम है वो तेईस अप्रैल से शुरू होने को है, लेकिन होंगे इस पे बड़ा सा क्वेश्चन मार्क है। ऐसा ही कुछ फैसला लेने वाला है हिमाचल बोर्ड, हिमाचल प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जो ये एग्जाम्स क्लास क्लास टेन ट्वेल्थ के एग्जाम्स जो हैं वो तेरह अप्रैल से शुरू होने वाले थे, वो अब फिर से पुनर्विचार करने पे मजबूर हो गए हैं, क्योंकि तेरह अप्रैल यानी कि जस्ट एक दो दिन बाद, तो सिचुएशन अभी किसी भी हालत में कंट्रोल नहीं है। यहां पर भी क्लास टेन ट्वेल्थ को छोड़कर के बाद बाकी सभी क्लासेस के बच्चों को प्रमोट कर दिया गया है, जनरल प्रमोशन दे दिया गया है। तो यहां पे एक बड़ा स्टेप उठाया गया है। झारखंड बोर्ड की अगर हम बात करें तो क्लास टेंथ के एग्जाम्स चार मई से यानी कि CBSE बोर्ड के अकॉर्डिंगली शुरू करने की बात की गई है, ठीक है। लेकिन ये आसानी से कर पाएंगे इस पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि झारखंड में भी इन्फेक्शन रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है और यहाँ भी बोर्ड पुनर्विचार करने पे बैठा हुआ है। हरियाणा बोर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दसवीं के एग्जाम्स जो हैं वो बाईस अप्रैल से और बारहवीं के एग्जाम्स बीस अप्रैल से शुरू होने को हैं। लेकिन यहाँ भी जिस तरह से कुरुक्षेत्र करनाल में निकल करके आया है, ग्यारह सौ से ज़्यादा स्टूडेंट्स का कोरोना जो वो पॉजिटिव पाए गए, उसको देखते हुए और भी काफ़ी चीज़ों को देखते हुए यहाँ भी जो सरकार है वो पुनर्विचार कर रही है। पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब सरकार ने जिस तरह से पंजाब में बहुत तेज़ी से कोविड के इन्फेक्शन रेट बढ़े थे, उसको देखते हुए पंद्रह अप्रैल तक अपने यहाँ के जितने भी स्कूल कॉलेजेस हैं उसको बंद करने का फैसला लिया और वो तीस इकतीस आप मान के चलो कि हो जाएगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम्स के डेट में भी बड़ा बदलाव किया गया है। नई डेट शीट के मुताबिक पंजाब में क्लास टेंथ के जो एग्जाम्स हैं वो चार से चौबीस मई तक चलेंगे और ट्वेल्थ के एग्जाम्स जो हैं वो चौबीस से बीस अप्रैल से चौबीस मई तक चलेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि किसी भी हालत में पंजाब भी इन जो डेट्स उन्होंने अभी फिलहाल डिसाइड किया है उस पर भी वो ले पाएंगे, इस पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। अब हम बात करते हैं CBSE बोर्ड एग्जाम की, तो CBSE लाखों पेरेंट्स के रिक्वेस्ट को, स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट को, टीचर्स के रिक्वेस्ट को ठुकराते हुए जिद पे अड़ी हुई है कि वो चार मई से अपने एग्जाम्स को शुरू करेंगे।
लेकिन ये होता हुआ संभव नहीं दिख रहा है क्योंकि CBSE एफिलिएटेड स्कूल्स की संख्या तमाम राज्यों में फैली हुई है और खासतौर पे उन राज्यों में जहां ज़्यादा है, जहां पे ये जो जहां पे इन्फेक्शन रेट बहुत ज़्यादा है, वहीं पर ही CBSE एफिलिएटेड स्कूल्स की संख्या भी ज़्यादा है। तो हालांकि CBSE बोर्ड कह रही है कि 40 से 50 परसेंट एग्जाम सेंटर्स में बढ़ोतरी की गई है, काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा होता हुआ बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। यूपी बोर्ड के जो एग्जाम्स हैं वो चुनावों की वजह से चौबीस अप्रैल के बजाय उस डेट को संशोधित कर दिया गया है, अब वो 8 मई से शुरू होंगी। मैं आपको बता दूं कि 10वीं की परीक्षाएं 25 मार्च से मई से और 12वीं की जो परीक्षाएं हैं वो 28 मई से शुरू होंगे। ठीक है, तो मतलब काफ़ी ज़्यादा बदलाव है। और राजस्थान अगर 8वीं बोर्ड की हम बात करें तो वहाँ पे अभी एट्थ बोर्ड का मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ। एट्थ बोर्ड का जो एग्जाम है उसको बदल दिया गया है समय को। दो यहाँ पे जो परीक्षाएं हैं वो साढ़े आठ से ग्यारह बजे तक होंगी, पहले दोपहर दो बजे से होना था, उसमें चेंजेस किया गया है। पाँच मई से परीक्षाएं शुरू होंगी ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन फिर जैसा कि मैंने कहा ये सभी राज्य, जितना भी मैंने आपको नाम लिया, ये सभी राज्य रीथिंकिंग पर बैठे हुए हैं। अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल की, पश्चिम बंगाल से बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे थे कि सर एग्जाम के कुछ डेट्स वगैरह अगर आप बता पाते तो, तो मैं आपको बता दूं बच्चों कि अभी तक जो पश्चिम बंगाल का हमारे पास में रिपोर्ट है वो है एक जून से तीस जून तक यहाँ पर एग्जाम्स कंडक्ट किए जाएंगे। तो गाइज यहाँ ये रहा लेटेस्ट अपडेट, आज तक का, अभी तक का लेटेस्ट अपडेट है कि कहाँ कहाँ सोच रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा छत्तीसगढ़ चेंज कर चुका है, पंजाब चेंज कर चुका है, मध्य प्रदेश सोच में है और हिमाचल प्रदेश सोच में है। मतलब कई सारे स्टेट जो हैं वो सोचने पे मजबूर हैं क्योंकि इन परिस्थितियों में एग्जाम्स ले पाना, और वो भी खास तौर पे जब स्टूडेंट्स पेरेंट्स सब विरोध में हैं, तो आसान नहीं होगा। तो गाइज हम आपको लेटेस्ट अपडेट लगातार दे रहे हैं। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। हमारे other channels for studies, my CBSE guideline को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। साथ ही साथ टेलीग्राम और ट्विटर पे हमें फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि हम आपको लेटेस्ट अपडेट दें सबसे पहले। तो बने रहिए गाइज मेरे साथ में। This is all from my side. जय हिंद, जय भारत।